हाई गेच्ट, स्वागत ही दुन्यूट्रिकल चानल पे, मेरा नाम है निताशा सिंग और आज हम बात करेंगे हमारी सबसे होटेस्ट लिस्ट के बारे में टॉप फाइफ फोन जुनको आप ले सकते हैं 10-15,000 रुटे के रेंज में इस महीने ये रेंज हमारी सबसे धमाकेदर होती है, जिसके अंदर सबसे ज़ादा हमारे पास competition होता है डिवाइस के अंदर, और सबसे ज़ादा लोग phone खूरिपते हैं इस रेंज में अब जितने ज़ादा devices आते हैं, उतना है confusion बढ़ जाता है वो लिस्ट मैंने बना दी है अगर आपने नहीं देखी तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और इसके इलावा जो भी मैं बाकी की लिस्ट बनाते रहती हूँ हर महिने की उनके लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिये हुए है सबसे मिले हम शुरू करते हैं 5th position से 5th position पर आता है हमारे पस Samsung की तरुद से एक भरोसेमन डिवाइस जो की की है Samsung M30 बहुत सरे लोग होते हैं जिनको Samsung का डिवाइस लेना होता है वो इसी ब्रांड पर विश्वास करते हैं तो उनके लिए M30 हमारे पस इस रेज में बहुत ही बढ़िया option मन कर आता है इसके अंदर आपको मिलता है 6.4 inch को सूपर एमुलेट डिस्प्ले इंफिनिटी यू नॉच में इसका डिस्प्ले बहुत ही मज़दा लगता है वीडियोज देखने में, मूवीज देखने में, गेम खेलने में हर एक चीज में आप इसके डिस्प्ले को बहुत अच्छे से enjoy करेंगे ब्राइट कलर्स मिलते हैं आपको इसके अंदर ब्राइटनेस ज्यादा मिलती है व्यून आंगल्स भी अच्छे मिलते हैं तो डिस्प्ले तो इस डिवाइस का हमारा मेजर हाइलाइट है अब उसके इलावा जो बड़िया चीज है वो है इसकी 5000 mAh की बड़ी बैटरी और उसके साथ 15W का फास्ट चार्ज हो इस डिवाइस का मैंने ड्रेन टेस्ट किया है, चार्जिंग टेस्ट किया है बहुत ही जबर्दस बैटरी बगप मिलता आपको और फास्ट चार्जिंग भी इसकी काफी सही है डिवाइस को फटाफट से चार्ज कर सकते हैं उसके साथ इसके बाक में हमें मिलता है ट्रिपल क्यामरा से टटप तेरा प्लिस पांच प्लिस पांच का आपको वाइड अंगल में मिलता है इसके अंदर साथ ही पोट्रेट मोड में मिलता है और पिक्स लेने के बाद भी आप बैक्राउंड ब्लरिंग को चेंज कर सकते हैं और वैसे भी जो मेंन लेंज से पिक्स आती है उनके अंदर भी हमें डिटेलिंग अच्छी मिल चाती है कलर्स बढ़िया मिलते है और सेल्फी कैमरा जो है हमारा वो भी हमारा सोला मेपिक्सल का सेल्फी कैमरा है उसकी पिक्स भी आप देख सकते हैं बढ़िया लगेंगी आपकी samples आप देख सकते हैं आपके सामने हैं इसके बाद इस device के अधर हम मिलता है Samsung Exynos 7904 का processor प्रोसेसर हमें इकता solid नहीं मिलता मतब normal अगर आपको device को use करना है छोटी-मोटी गेम खेलनी है आपको कोई दिक्कत नहीं आए कि बढ़िया performance मिलेगा लेकिन अगर अब heavy gaming करना चाहते हैं तो ये device आपके लितना बढ़िया नहीं रहेगा क्योंग gaming के लिए प्रोसेसर थोड़ा छोटा है ये हमारा 14,000 पे का devices का खरीदने का link निचे description में दिया है और साथ में इन सभी devices की testing भी आप देख सकते हैं सबके testing का link निचे description में आपको मिल जाएगा अब next बात करते हैं number 4th position पे 4th position पर आता है हमारे पास सबसे powerful device इस range का जो की की है हमारा honor play इसके अंदर में मिलता है Kirin 970 का प्रोसेसर उसके साथ GPU turbo मिलता है performance मतलब gaming performance आपको जो इस device के अंदर मिलेगी वो इस range में किसी में भी नहीं मिलेगी आप PUBG को high settings पे smoothly खेल सकते हैं और भी कोई heavy game खेलना चाहे तो वो भी अराम से आपके इस device में चल जाएगी साथी device के अंदर हमें 6.3 inch का बोलेशनी प्रेस डिस्प्लेय मिलता है जिसमें आपको colors बढ़िया मिलेंगे गेम खेलने में वीडियोस देखने में आप डिवाइस को अच्छे से enjoy करेंगे साथ में 3750 mAh की battery मिलती है और उसके साथ आपको 18 watt का fast charge भी box के अंदर मिल जाता है साथ में इस device के अंदर हमें unimetal body मिलती है तो device आपको काफी solid लगेगा हाथ में hold करने में उसके साथ आपको fingerprint scanner मिलता है बाक में साथ में आपको type C port भी मिलता है और उसके साथ 3.5 headphone jack भी दिया गया है तो device आपको look and design वाइस तो बढ़िया है साथ में cameras के अगर हम बात करें तो 16 मेंको pixel का dual camera setup बाक में है और 16 साथ फ्रंट में है selfie camera है दोनों की pics आप देख सकते हैं सैंपल्स आपके सामने हैं इनके अंदर हमारी pics काफी सही आ जाती अगर आपको एक बड़िया gaming वाला device चाहिए तो आप इसके लिए बिल्कुल जा सकते हैं यह हमारा 13,000 रुपे का device है लेकिन इसके उपर offers आती रहती है तो यह आपको 11,700 रुपे तक मिल जाता है मेरे साब से यह लेना हो तो नीचे offer link जो दिया उसको चेक करें अगर उस पर आज offer नहीं आई हुई है तो एक दो दिन बाद चेक कर लें offer आती रहती है बेटर रहेगा कि offer में ही आप इस device को खरीदें अब इसके बाद नमबर थर्ड पोजिशन पर आता है हमारे पास Realme की तरह से Realme 3 Pro जिसके अंदर हमें मिलता है Snapdragon 710 का प्रोसेसर उसके साथ 4045 mAh की बड़ी बैटरे और Walk Charge 3 इस device के अंदर आपको अच्छी performance मिल जाएगी गेमिंग के लिए आप PUBG की सेटिंग्स को जादा बड़ा नहीं सकते है recommended पे खेलना बड़ेगा लेकिन recommended पे भी performance हमें ठीक मिलती है और बाकी overall day to day usage में भी आपको कोई दिक्रत ने आएगी performance बढ़िया मिलेगी साथ में बड़ी battery भी मिल रही है और सबसे highlighting point इसके woke charging है फटा-फट से device हमारा charge होता है इसका आप charging ते जरूर देखिएगा उसके साथ इस device में 6.3 inch का हमें full HD plus display मिलता है water ropler design में display बड़िया है bright है आपको movies, videos, games बड़िया नजर आएएगी इसके अंदर साथ में camera के बात कलेते हैं 25 megapixel का selfie camera आपको मिलता है उसमें भी हमारी pics काफी सही आजाती है और back में solar plus 5 का dual cam setup मिलता है samples आप देख सकते हैं आपके सामने हैं हमें इसके इसके इने काफी सारे modes मिलते हैं, effects मिलते हैं तो अब अपनी काफी creative pics ले सकते हैं अब इसके इसके कमी की बात करने था हमें मिलती है plastic body और उसके साथ micro usb port मिलता है लेकिन साथ में आपको dedicated slot मिल जाता है मतलब 2 sim card के बाद आप अपने एक memory card लगा सकते हैं और look wise device लेक्ने में काफी ठीक लगता है अब दूसरी position पर आता है हमारे पास battery और उसके सथ performance का एक संबर्दस combination device है हमारा Vivo की तरफ से Z1 Pro इसके अंदर आपको बड़ी battery मिलती है 5000 mAh की solid एकदम battery backup मिलता है और 18W का fast charger भी box के अंदर मिल जाता है तो device का पहले तो battery backup बढ़िया है साथ में आपको fast charger भी मिल गई तो फटा-फट से charge हो जाएगा अब performance की बात करते है Snapdragon 712 का आपको इसके अंदर latest processor मिलता है इसके अंदर आपको performance काफी अच्छे मिल जाएगी साथ में इसके अंदर आपको game space में काफी सरे PUBG के settings मिल जाती है आप इसके अंदर haptic feedback जो होता है device का वो और बढ़ा सते है ताकि gaming experience आपको बहुत ही solid मिले डेटेल में इस device के बार में जानना हो तो मैंने एक अलग से video बनाया हुआ है आप वो देख सकते हैं मेरे चैनल पर उसके बाद इस device के अंदर हमें 6.53 इंच का full HD plus display मिलता है punch hole design में तो display आपको different लगेगा इस range में इसका display हमारा बहुत ही मज़ेदार है और उसके साथ बढ़िया लगेगा आपको use करने में भी device साथ में आपको मिलता है triple camera center back में 16 plus 8 plus 2 का उसके अंदर भी आपके pics बढ़िया आजेंगी आपको वाइडेंगर मिलता है portrait mode मिलता है साथ में 32 megapixel का selfie camera मिलता है जो punch hole के अंदर उनके अंदर भी pics आपने कमाल के आती है 32 megapixel का selfie camera जो हमें मिल रहा है अपको काफे सारे modes मिल जाते है portrait effects मिल जाते हैं तो अपने बढ़िया selfies ले सकते हैं और back से बढ़िया pics ले सकते हैं यह जो हमारा device है इसके अंदर भी plastic body मिलती है लेकिन back में gradient shade जो हमें मिल रहा है वो देखने में बहुती क्याना नजर आता है सार्ट में इसके अंदर भी हमें वैसे type C port नहीं मिलता लेकिन इसके अंदर आपको मिलता है triple slot तो आप अपने दो SIM card के बाद memory card लगा सकते हैं यह device हमारा वैसे 15,000 रुपे का है लेकिन इसके ऊपर भी discount आता रहता है तो 14,000 रुपे तक ही आपको मिल जाएगा नेजर description में आपको link मैंने दिया हुआ है अब पहली position पर आता है हमारे पास इस range का complete device जो की की है हमारा Redmi का Note 7 Pro इसके अंदर जो पहले problems आ रही थी वो सारी problems अपडेट के बाद अब ठीक हो गई है इसे लिए यह बन जाता है हमारे पास इस list का number one phone यह हमारा most popular device भी है मैं आपको फटा-फट से बताती हूँ इसके अंदर हमारे main highlight features क्या है सब्सक्राइब आता है Snapdragon 675 का processor जो की बढ़िया performance देखा आपको कुछ आए PUBG देखें आप इसका या फिर नॉर्मली यूस करेंगे बढ़िया performance मिलेगी साथ में आपको मिलती है 4000 mAh की battery और उसके साथ quick charge 4 को वैसे device हमारा ही support करता है लेकिन battery make-up इसका हमारा बहुत ही solid है उसके साथ आपको 6.3 inch का dot notch design मिलता है display के अंदर full HD resolution के साथ तो device के display को भी आप अच्छे से enjoy करेंगे games के लिए, movies के लिए, videos के लिए उसके साथ आपको मिलती है premium glass body मेरे सबसे red color के लिए जाना वो बहुत ही mask तो लगता है देखने में उसके उपर आपको P2i की coating मिलती है तो खलका-फलका पानी भी अगर device पे लग जाए तो कोई दिक्रत नहीं आती है साथ ही इस device के अंदर हमारे पास एक नया color आने वाला है अगर उसकी unboxing देखनी हो तो मुझे जरूर कमेंट करना मैं आपके लिए unboxing जरूर करूंगी उसके अबद camera की बात कर लेते हैं यह भी हमारा एक major highlight है 48 plus 5 का dual camera setup back में मिलता है जिसके अंदर को Sony का IMX 586 sensor मिलता है और 13-megapixel का selfie camera मिलता है back camera के pics का तो कोई जवाब नहीं बहुत solid pics आती है आपकी देख सकते हैं अब क्रिस्प डिटेलिंग होगी बड़ी आप colors होगे exposure को बहुत अच्छे से maintain करता है और even selfie camera में ठीक है काफी सही pics ले ले लेता है इसके बाद इस device में कमी ही आ जाती है कि हमें hybrid slot मिलता है तो आपको choose करना पड़ेगा memory card dual sim में उसके बाद आपको type c port मिल जाता है इसके अंदर साथ ही आपको 3.5 headphone jack भी मिल जाता है look wise, design wise, performance wise device हमारा बढ़िया है कम माल का है यह आपको 14,000 पर में मिल जाएगा इसका खरीदने का link नीचे description में मैंने दिया हुआ है तो यह थे हमारे top 5 phones की list आगे मैं आप लोगों के लिए और भी बड़े बड़े वीडियोस लाती रहोंगी तो चैनल को ज़रूर subscribe करें